हेलो गाइस, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब फैमिली को। एक और नए ब्लॉग में आप सभी दोस्तों का दिल से स्वागत है। तो कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे। अभी हम खड़े हैं अपने इलाही चौक पे और चाचा जी हमारे दाढ़ी बनवाने आए थे। मिश्र भैया, गर्म पानी से चाचा की दाढ़ी बनाया करिए, समझे ना? क्या करते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं ना?
नहीं, गर्म पानी था आज।
अच्छा, आज गर्म पानी था ना, और अगले दिन कैसा था?
अरे एक दिन, एक आध दिन जो उसे करते गर्म है, लेकिन बोलते कि साला ये खराब हो गया तरवे।
अच्छा, तार खराब हो गया ना, ये गलत बात मत किया करिए, समझे ना?
लगाए बोले कि भैया लगाए थे लेकिन।
दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, हम नहा वहा के एकदम फिट हो गए हैं और सामने हमारी खड़ी है स्टॉल, प्यारी सी छोटी सी। और ये रहे हमारे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, इनसे हमारी मुलाकात रोज़ होती रहती है। और देखते हैं पापा क्या कर रहे हैं, चलते स्टॉल पे। ये रही पापा की साइकिल हीरो होंडा। और पापा क्या कर रहे हैं देखा जाए, ये देखिए वो प्याज काट रहे हैं। बहुत काम करते दोस्तों, इस उम्र में बहुत काम करते हैं। मैं नहीं कर पाता इतना, मैं साफ साफ बोल रहा हूँ, मैं इतना काम नहीं कर पाता। ये रहा जीरा जल, जिसे आप बोलते हैं खट्टा पानी इमली का। ये रहा मटर, ये आलू टिक्की, ये मूली, और ये रहा burger, और ये फुल्की, फुचका, panipuri, वाटर बॉल, क्या क्या आप सब बोलते हैं ना, अलग अलग देश में अलग अलग नाम। तो दोस्तों आज मेरा पहला दिन है स्टॉल पे, और मैं बता दूं यार, कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता है। पहले भी मैं इसे बहुत छोटा काम समझता था, लेकिन आज मुझे एहसास हो रहा है कि भैया नौकरी ढूंढने से अच्छा है कि अपना काम करो, अपना बिजनेस करो। तो मैं सोचा कि यही स्टार्ट किया जाए। और पापा हमारे काम करके चले गए, क्योंकि सुबह से आते हैं। आंटी नमस्ते, आंटी का भी आशीर्वाद ले लिए हम, और पापा हमारे चले गए घर के लिए। और देखिए हमारी स्टॉल खड़ी है, मैं बहुत देर से वहाँ बैठा हुआ था। एक गुड़िया दस दिन से मैं देख रहा हूँ, रोज़ाना ये डॉगीज लोग पहुँच जाते हैं इनके पास, बिस्किट खिलाती हैं रोज़, और इनसे वफादार दोस्तों कोई नहीं हो सकता। और मुझे बर्दाश्त नहीं होता है। मैं बोला कि फ़ोटो मैं वीडियो बना लूँ एक तो, तो बोली नहीं नहीं मत बनाइए। तो मैं बोला आप पीछे घूम जाओ, मैं डॉगीज़ का बस वीडियो बनाऊँगा, आपका नहीं बनाऊँगा। और वीडियो भी आप दोस्तों किसी का बनाओ ना तो उनसे परमिशन ले लो कि मैं आपका वीडियो बनाना चाहता हूँ, ठीक है। इस तरह का काम जो करता मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप भी किया करो यार, ठीक ना। गरीब बच्चों को, डॉगिस लोग को, गौ माता लोग को खिलाते रहना चाहिए। पता नहीं कब बुलावा आ जाए भोले बाबा का, तो उससे पहले कुछ अच्छा काम करके निकलो यहाँ से यार, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये देखिए टमाटर चाट बनाया हूँ मैं। कभी आइए हमारे स्टॉल पे, सेवा का मौका दीजिए भाई। पैसा नहीं है कोई बात नहीं, कभी आओ तो आप। और दोस्तों खाली समय था, कोई कस्टमर नहीं थे, तो मुझे लग गई भूख, तो मैं बना दिया burger.
और burger मुझे बहुत पसंद है अपनी दुकान पे खाना। कभी आप आओ, आपको भी हम खिलाएंगे burger बना के। इस burger के पीछे भी एक कहानी हो गई यार, जिसको बोलते हैं ना, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। लोग बोलते थे ना, लेकिन बोल, ये हकीकत की बात है। इस वीडियो को पूरा आप देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा। देखिए पापा भी आ गए और टाइम हो रहा है साढ़े तीन बज रहे हैं। हम्म, तो मैं पापा को कभी फ़ोन करके बोलता नहीं हूँ कि जल्दी आइए जल्दी आइए, भूख लगा भूख लगा। नहीं, मैं खुद बना के खा लेता हूँ, इंतज़ार करता हूँ, जब आते हैं तब मैं जाता हूँ खाना खाने, ठीक है। तो अभी पैसे निकाल रहे हैं गले से, अब गए हैं कहाँ, पान खाने। अब पान खा के आएंगे, उसके बाद हम जाएंगे घर खाना खाने। और खाना खाने के बाद तुरंत आना भी है स्टॉल पे, क्योंकि गाड़ी चलाना बंद कर दी दोस्तों। तो अब पूरा समय इसी पे देना पड़ेगा मुझे। और ये सामने पीछे हमारे भैया जो जी खड़े हैं यहाँ पे, देखिए ये हमारे वीडियो देखते रहते हैं, बहुत पसंद है इनको हमारी वीडियो। तो इनको मैंने शुक्रिया बोला, thank you बोला। हाँ, मेरे पापा की वीडियो बना रहे थे हमने, हाँ बिल्कुल। देखिए दोस्तों पापा जी हमारे स्टॉल पे आ गए और ये शंकर भैया, इनकी पापा की बहुत पटती है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब चलते हम कहाँ, घर की ओर। खाना पीना खा के फटाफट आया जाए। वो सामने शंकर भैया की वाइफ बैठी हुई कुछ बोल नहीं मुझे, क्या बोल रही देखते हैं पास जाके। नहीं नहीं, क्या क्या बोल रही है?
रील बना रहे हैं ना?
दूर से दूर से हमको कुछ बोल रही थी आप, क्या बोल रही हैं?
रील बना रहे हैं। हाँ रील बना रहे हैं। रील बना रहे हैं।
हम बोले हैं कि वो हमेशा बनाते ही रहे।
गरीब आदमी को पसंद करते हो आप, क्यों ऐसा बोलते हैं गरीब आदमी?
एक बार आवाज़ सुन लोगी ना अगर इनके उसमें।
तो मैं पहुंच गया कन्या विद्यालय के पास, यहीं एक दादी रहती है। तो मैं सोचा दादी से मिल लूँ, फिर चलता हूँ घर खाना खाने को। अरे दादी प्रणाम, कैसी है?
प्रणाम ठीक है।
ठीक है ना? ठंडी लग रही है? हाँ, खाना वाना खा ली? नहीं खाई?
कौन दे देवे नहीं करते हैं कोनो।
कौन नहीं देता है? अरे तो हम जा रहे खाना खाने, बोलो ले आएंगे।
लिया
क्या खाएगी? चावल दाल?
चाहे कौन मर्जी।
चावल दाल, हाँ चावल दाल ले आए?
हम्म हम्म।
अच्छा ठीक है, हम जाते हैं, देखते हैं चावल दाल क्या क्या बना ले आएंगे, ठीक है ना? ले। अब दोस्तों मेरी बिटिया रानी क्या बनाई है पता नहीं, इसलिए दादी को मैं बोल रहा था क्या खाना है क्या खाना है। तो दोस्तों मैं खाना खा लिया हूँ पेट भर के, एकदम पेट मेरा देख रहे हैं फुल हो गया है, बिल्कुल पेट निकल भी गया है। और दादी के लिए भी मैं चावल दाल और बैंगन की सब्ज़ी बनी थी, तो मैं दादी के लिए भी ले लिया हूँ। और दादी देखिए सामने आपको दिखाता हूँ मैं, एक गोमती छोटी सी है, वो देखिए उसी में रहती है दादी, ठीक है। तो दादी को मैंने पकड़ाया चावल दाल।
दादी इतना प्यार है दादी का, क्योंकि दोस्तों भूख क्या होती है मुझे मालूम है यार। पूरी बचपन बीत गई, इसलिए मुझे किसी की तकलीफ़ नहीं देखी जाती। और दोस्तों मैं पहुंच गया अपने फिर से LIG Chauk पे। चलिए चलते हैं स्टॉल पे, देखते हैं पापा क्या कर रहे हैं। कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं। देखिए पूरा सजावट कर दी, टिकिया बना रहे हैं पापा, ठीक है। अब हम बताते हैं दोस्तों कि आगे क्या हुआ था। वो burger जो मैं खा रहा था, वो burger के पीछे कहानी क्या थी। एक्चुअली हुआ क्या दोस्तों ना, मुझे भूख बहुत ज़ोर से लगी थी और मैं बना रहा था burger स्पेशल, बहुत मस्त अपने लिए बना रहा था। हाँ, तो अचानक गुड़िया सामने से आई, वो मुझे बोली कि भैया जो भी आप बना रहे हो फटाफट मुझे दे दो, हाँ मुझे जाना है, मेरी बस छूट रही है। तो मैं बोला यार मैं अपने लिए बना रहा था, चलो यार मैं गुड़िया को दे देता हूँ, मुझे पच्चीस रुपये भी मिल जाएंगे। कस्टमर वैसे भगवान के रूप होते हैं, उनको क्या इनकार करना, ठीक है। मैं अपने लिए दूसरा burger बना लूँगा। और मैं उनको burger दे दिया। और burger देने के बाद क्या बोलती मालूम है, वो जान पर्चे की थी गुड़िया, बोलती है भैया पैसे बाद में दूंगी। अब बताइए, इसको बोलते दोस्तों दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, समझ गए ना। ये कोई मुहावरा नहीं है, ये हकीकत की बात है। आपके नसीब में नहीं रहेगा तो आपको नहीं मिलना है, समझे दोस्तों। ओके दोस्तों, चलते हैं, फिर मिलते हैं अगली ब्लॉग में। महादेव मेरे सभी दोस्तों को खुश रखें, मस्त रखें। अगर चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो ना यार। फिर मिलते हैं अगली ब्लॉग में। बाय बाय दोस्तों, लव you, bye bye.